हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी भी बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि अगर आप प्रेग्नेंट हैं और बाय the way आपके टाइम पे डिलीवरी पेन नहीं आते हैं, लेबर स्टार्ट नहीं होता है, क्यों डिलीवरी में देरी हो जाती है या फिर क्यों सिजेरियन सेक्शन करना पड़ सकता है, महिलाओं की ही कुछ भूल होती है जिसकी वजह से उनको ऐसी प्रॉब्लम होती है। और अगर आप ये वीडियो पूरा देखेंगे तो आप वो गलती नहीं करेंगी और आपकी डिलीवरी समय पे होगी, क्योंकि आपको भी पता है अगर डिलीवरी में टाइम लग जाता है, डिलीवरी देरी से होती है तो वो काफ़ी रिस्की होता है महिलाओं के लिए भी और स्पेशली बच्चे के लिए भी होता है। तो आपको ये छोटी छोटी सी भूल नहीं करनी है। अगर आप pregnant women हैं तो आप इस वीडियो को देखने के बाद अगर इमीडिएटली आपने अपनी रूटीन को चेंज कर लिया तो आप बहुत हेल्दी pregnancy और साथ ही साथ डिलीवरी भी कर सकेंगी। तो चलिए आज का ये वीडियो स्टार्ट करते हैं और उम्मीद करती हूँ आपके लिए वीडियो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगी। अगर आप चैनल पे पहली बार आए हैं तो मेक श्योर Subscribe जरूर कर लीजिएगा और बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लें ताकि ऐसी ही वीडियोज़ आपको प्रतिदिन मिलती रहे और इस चैनल पर प्रतिदिन जो वीडियोज़ आती हैं उसकी नोटिफिकेशन आपको समय पर जाती रहे। देखिए फ्रेंड्स, क्या होता है, pregnant women का जो शरीर होता है वो डे बाय डे काफ़ी ज़्यादा भारी होता चला जाता है, कॉम्प्लिकेशंस भी बढ़ते चले जाते हैं। कई सारे महिलाओं को जो होता है अलग-अलग तरीके का कॉम्प्लिकेशन होता है। कुछ महिलाओं को बहुत पेन होता है, कुछ महिलाओं को क्या होता है खाने की इच्छा नहीं होती है, कुछ महिलाओं को क्या होता है काफ़ी ज़्यादा आलस आता है। ऐसी कॉम्प्लिकेशन जो है हमारे हार्मोन्स के परिवर्तन की वजह से चलता रहता है। अब हम गलती कहाँ पे करते हैं, कुछ महिलाओं को क्या होता है साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम होता है कि हम प्रेग्नेंट हैं तो वो अपने आप को बीमार महसूस करने लगती हैं। इस कंडीशन में फिजिकल एक्टिविटी बिल्कुल ही ख़त्म हो जाती है, हम ज़्यादा से ज़्यादा रेस्ट करने लगते हैं। और मैं आपको बिल्कुल सही और सच बताऊं कि pregnancy के दौरान रेस्ट अधिक करना बिल्कुल भी सही नहीं होता है, because इसके पीछे कुछ साइंटिफिक रीज़न होते हैं जो रिसर्चेज हमें बताते हैं। जो महिला काफ़ी ज़्यादा एक्टिव होती हैं उनके मसल्स में हर एक ऑर्गन्स में ब्लड का फ्लो अच्छे से जाता है और जिसकी वजह से बच्चा हेल्दी होता है, बच्चे की मूवमेंट भी अच्छी होती है। अगर आप बहुत ज़्यादा एक्सेस आराम करेंगी तो आपका वेट भी बढ़ेगा और आप सोते सोते सोचती रहेंगी या बैठी रहेंगी तो सोचती रहेंगी, उसकी वजह से स्ट्रेस लेवल भी बढ़ेगा और आपके शरीर में मल्टीपल जॉइंट्स की एक्टिविटी ख़त्म हो जाएगी, जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा इश्यूज चालू हो जाएंगे pregnancy के दौरान। इसीलिए कहा जाता है कि pregnant women को हमेशा एक्टिव रहना चाहिए। अब एक्टिव रहने का मतलब ओवर एक्टिव रहने से नहीं होता है। It means कि आपको आराम करना है लेकिन काम करना बिल्कुल नहीं छोड़ना है। काम तो करना ही है, घरेलू काम बहुत अच्छा होता है, इसमें मल्टीपल जॉइंट्स की मूवमेंट होती है तो वो काम तो आपको बिल्कुल करना चाहिए throughout the nine month. Eventually मैंने भी किया है, जिन महिलाओं ने किया है उनको बहुत हेल्दी pregnancy हुई है, बेबी का वेट बहुत अच्छा था, बेबी की एक्टिविटी मूवमेंट ओवरऑल बेबी की जो डेवलपमेंट है वो बहुत ही अच्छी होती है। इसीलिए आपको हमेशा ध्यान रखना है कि आपको एक्टिवनेस लेवल अपना खुद से मेंटेन करके रखना है। बहुत ज़्यादा सुस्ती, आलस, काफ़ी ज़्यादा आराम बिल्कुल भी नहीं करना है। ये आपके और आपके बच्चे के लिए अच्छा नहीं होता है pregnancy के दौरान, इसलिए आप इस बात को सोच लीजिए। pregnancy कोई बीमारी नहीं होती है कि आप बीमार हो चुकी हैं इसलिए आप रेस्ट ही किए चली जानी है। ये एक प्रकृति के द्वारा बनाया गया, हमें दिया गया एक वरदान है जो हम अपने बच्चे को इस दुनिया में लाते हैं, तो वो खुशी की बात है। उसमें आपको एनर्जेटिक रहना चाहिए। उसमें ऐसा नहीं है कि आप बीमार हैं आप आराम करती रहें, तो इससे कोई फ़ायदा नहीं मिलेगा। अगर आपको कोई कंडीशन ऐसी मेडिकल बताई गई है जिसमें कि ट्विंस बेबी है या फिर जो आपकी प्रीवियस हिस्ट्री है वो प्री मैच्योर डिलीवरी की है, बच्चा समय से पहले जन्म ले चुका है, या फिर कोई अदर कॉम्प्लिकेशन है, तो वैसी कंडीशन में डॉक्टर स्ट्रिक्टली बता देते हैं कि आपको कब बेड रेस्ट करना है। ऐसी महिलाओं को भी शुरुआती कुछ महीनों में बेड रेस्ट नहीं कहा जाता है, आखिरी के कुछ महीनों में बेड रेस्ट बताया जाता है। वो भी बेड रेस्ट का मतलब ये नहीं है कि 24 घंटे बेड पे ही पड़े रहना है, टहलना है, वॉकिंग करना है, आराम से आपको जो हल्का फुल्का काम है वो करना है, बाकी पूरे बेड पे ही प्रतिदिन आपको कंटिन्यू लेटे नहीं रहना है। ऐसा बिल्कुल भी मत करना, ये आपके लिए अच्छा नहीं होगा। ये आप अपने डॉक्टर से भी पूछ सकती हैं। इसके अलावा फ्रेंड्स, जो दूसरी कंडीशन होती है, कहाँ पे हम अपने आप को क्रिटिकल कंडीशन में डाल लेते हैं, वो होता है आपका खान पान सही नहीं होना। बेसिकली हम क्या करते हैं, जब pregnancy कंसीव होती है, हमारे जो टेस्ट का एक सेंसेशन होता है वो ख़राब हो जाता है, मेटालिक स्वाद आता है, किसी भी चीज़ का टेस्ट पता नहीं चलता है, तो ज़्यादा से ज़्यादा मन करता है खट्टा चटपटा तीखा मसालेदार खाना। अब ये बहुत ही गलत होता है pregnancy में, क्योंकि इससे क्या होता है, बॉडी में हीट होती है और कई बार ऐसा होता है फ्रेंड्स कि ऐसे खाने को खा, ज़्यादा खाने की वजह से पहले के तीन महीने में मिसकैरेज भी हो जाता है। इसीलिए बहुत ज़्यादा तेल वाला मसालेदार खाना आपको नहीं खाना है। सुबह उठते से ही तला हुआ भोजन तो बिल्कुल नहीं लीजिएगा, बिकॉज इससे आपको उल्टियाँ आ सकती है, चक्कर आ सकता है, हेडेक हो सकता है। तो इतना ज़्यादा हैवी फूड आपको बिल्कुल कंज्यूम pregnancy में नहीं करना। तो फ्रेंड्स, सुबह उठते से ही समोसा, पिज़्ज़ा, बर्गर या फिर बहुत ज़्यादा ऑयली फूड जो है वो मत लीजिए। फ्रूट्स खाइए, ओट्स खाइए और इसके अलावा खिचड़ी, दलिया, इन सब चीज़ों का ब्रेकफास्ट करेंगे तो ज़्यादा बेहतर होगा आपको और आपके बच्चे के लिए भी। तो ऐसे नाश्तों को ही आप फर्स्ट मील में इंक्लूड करिए और अच्छे से पेट भर करके खाना खाइए। इसके अलावा फ्रेंड्स, बहुत कम खाना भी pregnancy में अच्छा नहीं होता है। कई सारी महिलाओं को इतना मॉर्निंग सिकनेस परेशान करता है कि वो पानी भी नहीं पीती हैं, ठीक से खाना भी नहीं खाती हैं। अब देखिए, आप जो भी खाती हैं वो हेल्दी चीज़ अगर होती है तो उसका पूरा न्यूट्रिशन बच्चा गेन करता है।
और उसी से बच्चे का विकास होता है। तो आपको खाना तो खाना ही पड़ेगा और ऐसे भी pregnant women को हर दो घंटे पे कुछ ना कुछ खाना ही चाहिए। वो छोटी मील हो या बड़ी मील हो, एक ही बार में बहुत अधिक खाना मत खाइए, छोटा छोटा मील आप प्लान करके रखिए। छोटी छोटी सी मील में आपकी एनर्जी काफ़ी हाई लेवल की रहेगी और आपको कोई दिक्कत भी नहीं होगी। तो इसलिए खाना समय पे प्रॉपर खाना ज़रूरी है। अगर कोई कॉम्प्लिकेशन है, मॉर्निंग सिकनेस ज़्यादा सताती है, परेशान करती है, तो डॉक्टर से एक छोटी सी मेडिसिन लिखवा लीजिए जो सुबह शाम आपको लेनी होगी, उससे मॉर्निंग सिकनेस ठीक हो जाएगी। या फिर जिसमें विटामिन सी होता है, जो जैसे कि संतरा हो गया, ऐसे फलों का सेवन करिए, उसके छिलके के गंध से भी आपकी उल्टी रुक जाएगी। तो इन चीज़ों से भी आप अपने मॉर्निंग सिकनेस को कम कर सकती हैं। अब इसके अलावा जो नेक्स्ट चीज़ मैं आपको बता रही हूँ वो बेहद इंपॉर्टेंट है। अगर आप प्रेग्नेंट हैं तो इन द होल आपके नाइन मंथ की pregnancy में अगर वेट आपका सही है, बहुत मोटे नहीं है, तो कम से कम 12 से 15 किलो का वेट गेन करना चाहिए, जो कि हेल्दी होता है pregnancy के दौरान। लेकिन अगर आप मोटी हैं, आपको पहले से ही काफ़ी ज़्यादा फैट है बॉडी के अंदर, तो आपको केवल सात से आठ के जी ही फैट गेन करना चाहिए। कई बार ऐसा होता है अंडर वेट होने की वजह से या फिर ओवर वेट होने की वजह से भी नॉर्मल डिलीवरी नहीं हो सकती है, उसमें केवल सिजेरियन सेक्शन ही करना पड़ता है। बिकॉज हमारा वेट बहुत अधिक है या फिर हमारा वेट बहुत कम है, हम कमज़ोर हैं या फिर बहुत ज़्यादा फैट है, तो उस कंडीशन में भी हम डिलीवर नहीं कर पाएंगे बेबी को। इसलिए एक प्रॉपर वेट मेंटेन करना बहुत इंपॉर्टेंट होता है प्रेग्नेंट महिला को, और जिसके लिए आप अपने डॉक्टर से परामर्श लीजिए, वो आपको डाइट पूरा बताएंगे कि आपके वेट के अकॉर्डिंग आपको कितना खाना है, क्या खाना है और क्या नहीं खाना है। फ्रेंड्स, मैं आपको एक और चीज़ बता देती हूँ, कभी भी आपको अधिक वेट बढ़ाने के लिए या घटाने के लिए ऐसा कोई भी डाइट फ्लैक्चुएट pregnancy के दौरान नहीं करना इमीडिएट से। आपको डॉक्टर से ज़रूर पूछना है अपने डाइट के बारे में, वो जो बताएंगे वैसी ही डाइट को लेना बेहद इंपॉर्टेंट होता है। कई बार होता है कि शरीर में कुछ कमी होती है, कमजोरी होती है या बच्चा कमज़ोर होता है, तो उसके बिहाफ पे भी न्यूट्रिशन गाइड डॉक्टर प्लान करके देते हैं, तो उसके लिए आप अपने डॉक्टर से फ्रिक्वेंटली बात करिए। इसके अलावा मैं आपको ये बताऊं फ्रेंड्स कि pregnancy के दौरान बहुत ज़्यादा हैवी खाना नहीं खाइए, बहुत ज़्यादा बाहर का खाना, बहुत ज़्यादा जंक फूड या बहुत ज़्यादा बेकरी प्रोडक्ट से दूर रहना चाहिए। ये सभी चीज़ आपके लिए बिल्कुल अच्छी नहीं है। चाइनीज़ चीज़ें बिल्कुल भी मत खाइए क्योंकि इसमें बहुत प्रिजर्वेटिव होता है और केमिकल से बनी हुई कोई भी फूड आपको pregnancy में नुकसान दे सकती है, इसलिए इन सारी चीज़ों से बच के रहिए। अब लास्ट टिप ये है फ्रेंड्स कि अक्सर मैं आपको बताती हूँ कि एक्सरसाइज बहुत अच्छा होता है। pregnancy के दौरान आप बच्चों के जैसे क्रोलिंग कर सकती हैं, स्क्वाट्स लगा सकती हैं, बटरफ्लाई एक्सरसाइज कर सकती हैं, योगा कर सकती हैं, आप अच्छे से जो है टहल सकती हैं। तो ऐसे मूवमेंट को डेली अपने लाइफ स्टाइल में करीब थर्टी मिनट्स के लिए इंक्लूड करना चाहिए।
बिकॉज़ इससे मसल्स फ्लेक्सिबल होते हैं, आपका जो गर्भाशय होता है वो मजबूत होता है और पेल्विक गर्डल एरिया जो होता है वो pregnancy के लिए, नॉर्मल डिलीवरी के लिए काफ़ी अच्छे से तैयार हो जाता है। बच्चे को हेड डाउन करने में काफ़ी ईजी हो जाता है। कई बार ऐसा होता है कि हम अगर एक्सरसाइजेज नहीं करते हैं हल्के फुल्के भी, तो बच्चे को हेड डाउन करने में समय पे दिक्कत आती है। बच्चे सही पोजीशन में नहीं होगा तो नॉर्मल डिलीवरी फिर नहीं होगी। और इसके अलावा इन सारे चीज़ों को करते समय पूरे नौ महीने की डिलीवरी में, pregnancy में आपको टेंशन नहीं लेना है। स्ट्रेस लेने की वजह से हम पूरा लाइफ स्टाइल अच्छा रखते हैं, पूरे एक्टिव रहते हैं, अच्छा खाना खाते हैं और लास्ट वक्त पे टेंशन लेते हैं, जिसकी वजह से हमारा जो बीपी होता है वो फ्लैक्चुएट करता है और जब इसमें काफ़ी ज़्यादा ऊपर नीचे होगा तो फिर डिलीवरी सिजेरियन करनी पड़ सकती है इमीडिएट। तो टेंशन लेने की वजह से सब कुछ फेल हो सकता है। हमने इतना ज़्यादा केयर किया, नाइन मंथ इतना ज़्यादा ख्याल रखा खुद का, लेकिन वो केवल टेंशन लेने की वजह से सब खराब हो गया। तो ऐसा आप भी नहीं चाहोगे कि हो, तो आप टेंशन मत लो। आप केवल अपने आप को रिलैक्स करने के लिए, खुश रखने के लिए जो एक्टिविटीज़ कर सकते हैं वो करिए। आप ओपनली अपने डॉक्टर से कंसल्ट करिए और इसके अलावा फ्रेंड्स आप बिल्कुल ही स्ट्रेस फ्री रहिए। आप अपने प्रे करिए भगवान से कि सब कुछ अच्छा जाए, क्योंकि आपको इतनी शक्ति भगवान ने दी है कि आप नॉर्मल डिलीवरी कर सकती हैं, तभी तो आपके अंदर माँ बनने की क्षमता है। इसीलिए आप बिल्कुल भी टेंशन ना लें। हर फीमेल अपने बच्चे को अच्छे से ही जन्म देती है और एक अच्छे डॉक्टर के परामर्श में ये चीज़ें और भी आसान हो सकती है। तो फ्रेंड्स आपको बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेना है। कोई भी निगेटिव बात अगर बताता भी है तो वो अपने pregnancy, अपने डिलीवरी की ही बताता है और फिर भी उसकी डिलीवरी अच्छी ही हुई है, तभी उसका बच्चा हेल्दी है और उसके पास है। ये आपको भी समझना चाहिए कि छोटी मोटी कॉम्प्लिकेशंस आती हैं जो कि हैंडल हो जाती हैं, डॉक्टर इजीली कर लेते हैं। आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, हिम्मत बांध के रखना है, तभी एक सेफ डिलीवरी और अच्छी हेल्दी डिलीवरी हो सकेगी। अगर फिर भी आपकी कोई परेशानी है तो आप नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में मेंशन करिए। ये वीडियो आपको पसंद आई है तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर, लाइक और चैनल को Subscribe करना बिल्कुल भी ना भूलें। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई टॉपिक के साथ। अपना पूरा ध्यान रखिए। टेक केयर दोस्तों, thanks for watching.